Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए गाइस, RRB Technician 2024 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो देखिए, इस वाले वीडियो में हम लोग आरआरबी टेक्नीशियन का 2018 का पेपर सॉल्व करेंगे। इसमें मैंने टोटल 50 क्वेश्चंस लिए हैं, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। और जो भी नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी एक सतही घटना है? कौन सी एक सतही घटना है? वाष्पीकरण जो है ना, ये सतही घटना है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा डोबेराइनर त्रिक का तीसरा सदस्य है जिसमें लिथियम और सोडियम भी शामिल होते हैं? तो पोटेशियम आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन होता है? देखिए अमीबा में बाइनरी विखंडन अलैंगिक प्रजनन होता है। तो तीसरा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि किसके अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है? किसके अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है? ये होती है गति की। चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। सी, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती हैं, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं? किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती हैं? कोलेनकाइमा, जिसमें लंबी और कानों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है कि एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तन सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है उसे क्या कहा जाता है? एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तन सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है उसे कहा जाता है अवतल दर्पण। क्या कहा जाता है? अवतल दर्पण। तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यानपूर्वक देखेगा। क्रॉस परागण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परागण के कारण, सॉरी, क्रॉस परागण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परागण के कारक नहीं है? पौधे जो है ना, ये कारक नहीं है। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि यह दर्रा जम्मू कश्मीर को जास्कर सीमा में है। श्रीनगर से लेह तक का सड़क मार्ग इससे होकर गुजरता है। यह सिंधु नदी द्वारा बनाया गया है। दर्रे की पहचान करें। देखिए इस दर्रे का नाम है जोजिला दर्रा। क्या है? जोजिला दर्रा। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित वाक्य को सबसे अधिक उपयुक्त विकल्पों से पूरा करें। सौर ऊर्जा खाली स्थान पवन ऊर्जा की तुलना में अधिक शक्ति उत्पन्न करती है। देखिए सौर ऊर्जा कभी-कभी पवन ऊर्जा की तुलना में शक्ति अधिक शक्ति उत्पन्न करती है। तो तीसरा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। यदि किसी सुधारात्मक लेंस की शक्ति प्लस टू पॉइंट जीरो डी है तो क्या है, यह आपको बताना है। यह है उत्तल लेंस, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न गैस कौन सी होगी? सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में अभिक्रिया में उत्पन्न गैस होगी कार्बन डाइऑक्साइड। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रमा पर जी का मान पृथ्वी पर जी के मान का एक बटा छह है। यदि कोई व्यक्ति पृथ्वी पर एक पॉइंट पांच मीटर ऊंचा उछलता है तो चंद्रमा पर वह कितनी ऊंचाई तक उछल सकता है? ऑप्शन नंबर जो दूसरा है आपका नौ मीटर तक, वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है? प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पाद कौन से हैं? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पाद हैं ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? देखिए सिंधु घाटी के लोग जो है ना पशुपति की पूजा करते थे। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन था two fates the story of my divorce नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जो चेतन भगत की two states the story of my marriage की हास्यानुकृति है। तो सही जवाब हो जाएगा जुड़ी बालन। अगला क्वेश्चन देखेगा, कौन सा प्रसिद्ध क्रिकेटर तमिलनाडु की प्री कबड्डी टीम जिसका नाम तमिल थलाइवाज है का संयुक्त मालिक कौन है? सचिन तेंदुलकर। तो सचिन तेंदुलकर आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि अपच का इलाज करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? देखिए अपच का इलाज करने के लिए एटासिड दवा का उपयोग किया जाता है। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। गाइस अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भौतिकविदों ने उत्प्लावक बल के अस्तित्व की व्याख्या की है? किसने की है? आर्किमिडीज ने की है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से किसने भारत की सबसे लंबी रोड सुरंग चेनारी नासरी सुरंग को अप्रैल 2017 में राष्ट्र को समर्पित किया? नरेंद्र मोदी आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे।
अगला क्वेश्चन है, हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है शून्य। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन सी नोबल गैस नहीं है? देखिए हाइड्रोजन जो है ना, ये नोबल गैस नहीं है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है कि युग्मक संलयन को किसके रूप में परिभाषित किया गया है? देखिए युग्मक संलयन को अंडे के साथ शुक्राणुओं में से का एक संलयन किया गया, तो चौथा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये नहीं होगा, ये हो जाएगा ये वाला चौथा ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि धार्मिक सुधार के क्षेत्र में उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि ब्रह्म सभा और ब्रह्म समाज की स्थापना की, वह कौन है? वह कौन है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, रामजी अंबेडकर। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पौधों में खाली स्थान हार्मोन्स के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। किसके कारण झुक जाते हैं? ऑक्सीन के कारण। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो टाइटेनियम आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, टाइटेनियम। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानवरों में से कौन सा सरीसृप से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित जानवरों में से कौन सा सरीसृप वर्ग से संबंधित नहीं है? तो ये संबंधित नहीं है सांप, ठीक है। कौन संबंधित नहीं है? इसमें जो आपका जो मेढक है ये सही हो जाएगा, तीसरा वाला ऑप्शन, ठीक है, मेढक। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किस आधार पर व्यवस्थित किया गया है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को परमाणु संख्या में वृद्धि में व्यवस्थित किया गया, तो चौथा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। चंद्रमा की सतह पर एक लड़के का भार 300 एन है, पृथ्वी की सतह पर उसी लड़के का भार क्या होगा? 1800 एन। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन की पहचान करनी है। तो इसमें देखिए चौथा वाला जो ऑप्शन है आपका सही हो जाएगा, पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, एक आपातित किरण की एक समतल समतल दर्पण के साथ 20 डिग्री का कोण बनाते हुए आपतित होती है। आपतित और परावर्तित किरणों के बीच का कोण कितना होगा? ये होगा 140 डिग्री। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि शुष्क लिटमस पेपर पर शुष्क एच सी आई गैस की, की क्रिया क्या होती है? ये होती है नीला या लाल लिटमस पेपर अपना रंग नहीं बदलता है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन, चार तत्वों की परमाणु संख्याएं एफ नाइन, पी पंद्रह, सी सी वन सत्रह, ए आर अठारह, निम्न में से किन तत्वों, किन दो तत्वों रासायनिक गुण समान होंगे? तो ये समान होंगे एफ और सी आई। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन, विद्युत प्रवाह को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? देखिए विद्युत प्रवाह को मापने के लिए एमीटर यंत्र जो है ना वो प्रयोग किया जाता है, या सॉरी वोल्ट मीटर आपका सही हो जाएगा, नहीं एमीटर ही सही होगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया इसमें। तो जो दूसरा वाला ऑप्शन जो है आपका एमीटर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन, नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या कुल सात होती है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। गाइस अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित को एक उचित अनुक्रम में व्यवस्थित करें। तो देखिए इसमें जो आपका तीसरा वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए, अब इसे मतलब लगा कह सकते हैं, व्यवस्थित कैसे कर सकते हैं, उत्परिवर्तन, उसके बाद जननात्मक विलगन, प्राकृतिक चयन, फिर विकास। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन सी धातु सबसे अधिक आपात वर्धनीय है? कौन सी धातु है? एन ए। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? सी ए। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? सी ए आपका सही आंसर हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? ये क्वेश्चन तो हो चुका है, सी ए इसका आंसर था। किसी वस्तु की ऊंचाई से गिरने पर इसकी स्थितिज और गतिज ऊर्जा क्या होता है? गिरने पर क्या होता है? इसकी स्थितिज या गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो तीसरा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल कर, सॉरी, इसकी स्थितिज ऊर्जा कम हो जाती है जबकि गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है ऑप्शंस में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे।
आंध्र प्रदेश के दक्षिणी भाग में स्थित कोलेरू झील दो नदियों के डेल्टा पर स्थित है। यह दो नदियां कौन सी हैं? ये दो नदियां हैं गोदावरी और कृष्णा। कौन कौन सी हैं? गोदावरी और कृष्णा। तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल रंग में परिवर्तित करता है। तो दूसरा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।